वेल्कम, वेल्कम वेल्कम तो दे वर्ल अव फिजिक्स, तुड़ी आओर टॉपिक इस मेकनिक्स एडिस वेरियस ब्रांचेस, हमारे मांड में एक सवाल आता है कि यह मेकनिक्स क्या है, इसको सुनने से ऐसा लगता है कि यह कोई काफी भारी भरकम सा चीज होगा, मगर यह बहुती सिंपल सा चीज है, जो हमारे डेली लाइफ में घटित होता है, अगर आपनों को मैं बता दूँ जो यह मेकनिक्स क्या है, तो आप इनों में से कोई हमको कहिएगा, सर वो यही था, इसके साथ हम डेली फ्वासा पसी करते हैं, तो सुनिये, वरिस मेकनिक्स, मेकनिक्स is the branch of physics, which deals with the study of an object at rest or motion, फिर से, once again, मेकनिक्स is the branch of physics, which deals with the study of an object at rest, या फिर motion, यानि के, मेकनिक्स, physics का ऐसा branch है, जो किसी object का rest और motion सम्बंदित ज्यान देता है, फिर, अब इस मेकनिक्स को कुछ भागों में विवक्त किया गिया है, फर इसांपल, उनमें से एक है, इस्टेटिक्स, फिर से एक सवाल आता है, वाट इस्टेटिक्स, तो इस्टेटिक्स is the branch of mechanics, we deals with the study of an object at rest, यानि, इस्टेटिक्स, मेकनिक्स का वो ब्रांच है, जो किसी object का rest के सम्बंदित ज्यान देता है, यह जो इस्टेटिक्स आप देख रहे हैं, यह Greek word है, जिसका माने ही होता है rest, मेकनिक्स का दूसरा ब्रांच है, काइनेमेटिक्स, काइनेमेटिक्स, तो बहुत कोई confuse करता है, इसको काइनेटिक्स बोलता है, तो यह काइनेटिक्स नहीं है, इस्टेटिक्स, तो काइनेमेटिक्स क्या है, it is that branch of mechanics which deals with the study of an object at motion motion without considering the account cause of it मतलब वो जो है mechanics जो है किसी object के motion के related ग्यान देता है मगर वो यह ने बताता है कि उस object के motion के पीछे का cause क्या है कारण क्या है next branch of mechanics is dynamics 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 क्या है dynamics is the branch of mechanics which deals with the study of an object as motion taking into account the cause of its motion यानि के उसका यानि के dynamics जो है किसी object का motion के बारे में ग्यान देता है और वो यहाँ भी बताता है कि उस object के motion का पीछे का कारण क्या है what is the cause उसको भी अगर consider करेंगे then that will be the study of dynamics तो आज के लिए इतना है उमीद करता हूँ इछोटा सा वीडियो आपको में साथ चलावा होगा मिलते हैं next वीडियो में सब तक के लिए thank you thank you very much हूँ आपको आपको असरी करें में तो आपको में तो आपको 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 धना है